आपको स्क्रीन के ऊपर कुछ न्यूज़ कटिंग्स दिखाई दे रहे होंगे। इस तरह के न्यूज़ मानसून सीजन के दरमियान खूब सुर्खियाँ बटोरते हैं। किसी डैम के अंदर वाटर लेवल का रूल लेवल के नज़दीक तक पहुँच जाना, रूल लेवल को मेंटेन करने के लिए डैम में से वाटर का रिलीज़ करना जैसी खबरें मानसून सीजन के दरमियान खूब सुनाई पड़ती है। अगर आप इंजीनियरिंग फील्ड के स्टूडेंट हैं तो आपको ये जानने की क्यूरियोसिटी अवश्य होती होगी कि डैम के अंदर आने वाले पानी का इनफ्लो रेट किस तरह से डिटरमाइन किया जाता है, रूल लेवल को मेंटेन करने के लिए डैम में से रिलीज़ किए जाने वाले पानी का आउटफ्लो रेट किस तरह से डिटरमाइन किया जाता है। इसके अलावा F R L, H F L, capacity elevation curve, rule level जैसी चीज़ों का गेट ऑपरेशन से क्या रिलेशन है। आज के इस वीडियो में हम यही सारी चीज़ें समझने का प्रयास करेंगे। जब हम रूल लेवल और गेट ऑपरेशन की बात करते हैं तो कुछ बेसिक टर्मिनोलॉजी के बारे में हमें अवश्य से पता होना चाहिए। इन टर्मिनोलॉजी के अंदर सबसे पहला टर्म जो है वो है F R L. F R L means full reservoir level. F R L जो है डैम के अंदर वो एक हाईएस्ट रिजर्वायर लेवल है जहाँ तक मानसून सीजन के अंदर वाटर को स्टोर किया जा सकता है। दूसरा टर्म जो है वो है H F L. H F L means highest flood level. कई बार मानसून सीजन के अंदर हाई फ्लड को निगोशिएट करते समय वाटर लेवल जो है वो एफ आर एल लेवल से ऊपर चला जाता है और ये वाटर लेवल जो एफ आर एल के ऊपर गया उसको मैक्सिमम जिस लेवल तक हम अलाउ करते हैं उसे एच एफ एल कहा जाता है। अब आपको एक चीज़ यहाँ पे ध्यान रखनी है कि डैम के अंदर स्टोरेज करने के लिए हमारे पास जो लेवल है वो एफ आर एल लेवल तक ही है और एच एफ एल लेवल जो है it means F R L से एच एफ एल के बीच का जो स्टोरेज जो है वो स्टोरेज हमारे पास केवल फ्लड को मैनेज करने के लिए अवेलेबल है। इसका मतलब ये कभी भी नहीं है कि आप वाटर को डैम के अंदर कोई भी सीजन में एफ आर एल के ऊपर तक स्टोर करेंगे। आपको वाटर हमेशा एफ आर एल के नीचे या एफ आर एल लेवल तक ही स्टोर करके रखना होता है। उसके बाद में नेक्स्ट टर्म जो है वो है स्टोरेज। स्टोरेज तीन टाइप के होते हैं, dead storage, live storage and gross storage. Dead storage means dam के लोएस्ट आउटलेट लेवल के नीचे जितना भी पानी स्टोर हो, हो सकता है उसे हम डेड स्टोरेज कहते हैं। डैम के अंदर लोएस्ट आउटलेट लेवल से एफ आर एल लेवल के बीच में जितना भी वाटर स्टोर होता है उसे हम लाइव स्टोरेज कहते हैं और dead storage plus live storage मिलके ग्रॉस स्टोरेज बनाते हैं। स्टोरेज के इस कंसेप्ट को समझने के लिए आप इस फिगर में देख सकते हैं कि जो डैम का अंडर स्लूइसेज है उस लेवल को हम लोएस्ट आउटलेट लेवल कहेंगे और उस लेवल के नीचे जो भी पानी स्टोर होगा उसे हम डेड स्टोरेज कहेंगे। डैम के अंडर स्लूइसेस के लेवल यानी लोएस्ट आउटलेट लेवल से लेकर एफ आर एल लेवल तक जो भी पानी स्टोर होगा उसे हम लाइव स्टोरेज कहेंगे।
एफआरएल से एचएफएल के बीच में मैंने अभी आपको इससे पहले कहा कि जो भी वाटर स्टोर होगा वो टेम्परेरी पर्पस के लिए होगा टू निगोशिएट द फ्लड. तो इसके बीच में एफआरएल और एचएफएल के बीच में जो भी स्टोरेज होगा उसे हम सरचार्ज कहेंगे और वो फॉर अ टाइम बीइंग होगा, परमानेंटली नहीं है। एचएफएल से लेकर डैम के टॉप के बीच में जो भी स्टोरेज स्पेस अवेलेबल है उसे हम फ्री बोर्ड कहेंगे। डैम के अंदर फ्री बोर्ड जनरली जो मानसून सीजन के दरमियान कई बार विंड स्पीड बहुत ज़्यादा होती है, जिसकी वजह से वेव्स फॉर्मेशन होते हैं और वो वेव्स, वाटर वेव्स डैम की सरफेस को ओवरटॉप ना कर जाए, इसके लिए हम फ्री स्पेस प्रोवाइड करते हैं जिसे फ्री बोर्ड कहा जाता है। डैम के स्टोरेज को कंसेप्ट को समझने के लिए अभी आपको स्क्रीन के ऊपर एक टेबल दिखाई दे रहा होगा। इस टेबल के अंदर आप देख सकते हैं कि कैपेसिटी एट 78 मीटर, 78 मीटर जो है इस डैम के लिए लोएस्ट आउटलेट लेवल है। इट मीन्स इसके नीचे का जितना भी स्टोरेज होगा वो सारा डेड स्टोरेज बन जाएगा। तो इस पर्टिकुलर डैम के लिए आपका डेड स्टोरेज कितना हो गया, 24.098 million metre cube, that is MCM, 24.09 MCM। अब लाइव स्टोरेज अगर आपको देखना है तो मैं अगर आपको कहूँ कि मान लीजिए कि अभी आपके डैम के अंदर वाटर लेवल जो है वो 84.40 है, तो आपको क्या करना है, सिंपली आपको क्या करना है, 84 वाली रो को देखना है और 0.40 वाली कॉलम को देखना है, ठीक है। तो जब आप इस कॉलम को देखेंगे तो आपके पास जो वैल्यू आ जाएगी वो वैल्यू आ जाएगी 28.15। इट मीन्स आपका लाइव स्टोरेज जो है इस डैम में 84.40 के लेवल के लिए कितना है, 28.15। और अभी, अभी मैं आपको कहूँ कि आप मुझे टोटल ग्रॉस स्टोरेज बताइए, तो ग्रॉस स्टोरेज कितना हो जाएगा, dead storage plus live storage. तो डेड स्टोरेज 24.09 और लाइव स्टोरेज जो है आपका हो गया 28.15। तो इसका जो भी सम करके जो भी वैल्यू आ जाएगा वो आपका बन जाएगा ग्रॉस स्टोरेज। अब नेक्स्ट टर्म जो है वो है area elevation curve and capacity elevation curve. अब जब कोई भी जगह पे डैम को कंस्ट्रक्ट किया जाता है तो रिजर्वायर एरिया के अंदर सबसे पहले टोपोग्राफिकल सर्वे कंडक्ट किया जाता है। टोपोग्राफिकल सर्वे की मदद से कंटूर प्लान प्रिपेयर किया जाता है और कंटूर प्लान के अंदर हमारे पास अलग-अलग एलिवेशन के ऊपर हमारे कंटूर होते हैं और कंटूर के ऊपर कंटूर का अगर हमें एरिया फाइंड करना है तो प्लानीमीटर का यूज़ करके हम हर एक कंटूर के द्वारा टोटल कितना एरिया कवर किया गया उसकी वैल्यू को फाइंड कर सकते हैं। तो एक ऐसी कर्व जो एलिवेशन, कंटूर एलिवेशन और एरिया के बीच में रिलेशन को बताती हो, उस कर्व को हम एरिया एलिवेशन कर्व कहेंगे। अब आप सबने प्रिज्मॉइडल फार्मूला और ट्रेपेजॉइडल फार्मूला के बारे में सुना होगा। जब हमारे पास कंटूर है, कंटूर के द्वारा कवर किया हुआ एरिया है, तो उस एरिया की मदद से हम लोग वॉल्यूम को फाइंड कर सकते हैं। तो इसी तरह हम इन ट्रेपेजॉइडल फार्मूला या फिर प्रिज्मॉइडल फार्मूला का यूज़ करके हम वॉल्यूम फाइंड करेंगे। वॉल्यूम मीन्स कैपेसिटी। तो एक ऐसी कर्व जो कि कैपेसिटी और एलिवेशन के बीच में रिलेशन को शो करती है, उस कर्व को कैपेसिटी एलिवेशन कर्व कहा जाता है। और कोई भी डैम के अंदर अगर हमें कैपेसिटी को फाइंड करना है या फिर वॉल्यूम को फाइंड करना है तो हमारे लिए कैपेसिटी एलिवेशन कर्व या फिर कैपेसिटी एलिवेशन टेबल बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। अभी आपको स्क्रीन के ऊपर एक कैपेसिटी एलिवेशन टेबल का एग्जाम्पल दिख रहा होगा। इसके अंदर अलग-अलग एलिवेशन, अलग-अलग आरएल लेवल के लिए, वाटर लेवल के लिए आपको स्टोरेज कैपेसिटी दी हुई है, ठीक है। तो सपोज कीजिए कि मैं अभी आपको कहूँ कि आपके डैम का जो वाटर लेवल है वो 104 मीटर है, तो अभी आपका स्टोरेज कैपेसिटी कितनी होगी डैम की? तो सिंपली आपको क्या करना है, सिंपली आपको 104 वाली कॉलम को देखना है और point zero point zero zero वाली रीडिंग को देखना है। It means आपका वाटर लेवल स्टोरेज कैपेसिटी हो जाएगी अभी two four zero point three four. अभी मैं कहूँ कि आपका वाटर लेवल 104.10 है, तो आपका स्टोरेज कैपेसिटी कितना होगा, तो वो हो जाएगा, उस केस में आपका स्टोरेज कैपेसिटी हो जाएगा 242.23। अगर मैं कहूँ कि आपका वाटर लेवल जो है वो अभी 104.20 है, तो आपका स्टोरेज कैपेसिटी कितना हो जाएगा, तो आपका वो स्टोरेज कैपेसिटी हो जाएगा two double four point one one. इस तरह से डैम के अंदर हम हर एक लेवल के लिए, अ, कैपेसिटी को डिटरमाइन कर सकते हैं कैपेसिटी एलिवेशन टेबल की मदद से, ठीक है। अब जो दूसरा टर्म है वो है Flood Routing। तो Flood Routing क्या है? तो Flood Routing सिंपली एक प्रोसेस है जिसके अंदर हम आउटफ्लो पैटर्न या फिर आउटफ्लो हाइड्रोग्राफ को डिटरमाइन करते हैं by using data of inflow pattern या फिर इनफ्लो हाइड्रोग्राफ, ठीक है। तो इनफ्लो से आउटफ्लो को डिटरमाइन करने की प्रोसेस को सिंपली Flood Routing कह सकते हैं। उसके बाद में एक टर्म आता है जिसे कहते हैं रूल लेवल। रूल लेवल क्या है कि कोई भी डैम के अंदर पर्टिकुलर मानसून सीजन के अंदर हर स्पेसिफाइड डेट पे एक प्री डिफाइंड लेवल होता है जिसे हम रूल लेवल कहते हैं। रूल लेवल को डिसाइड करने के लिए बहुत सारे एस्पेक्ट ध्यान में लिए जाते हैं, जिसके अंदर मेनली दो एस्पेक्ट है। सबसे फर्स्ट एस्पेक्ट है फ्लड कंट्रोल एस्पेक्ट और दूसरा है डैम वाटर यूजेस एस्पेक्ट। तो डैम वाटर जो है वो वेरियस पर्पजेस के लिए यूज़ किया जाता है, जैसे कि इरिगेशन पर्पज है, पावर जनरेशन पर्पज है, इंडस्ट्रियल पर्पज है, ड्रिंकिंग वाटर सप्लाई। तो इन सारे एस्पेक्ट को रूल लेवल डिसाइड करते समय ध्यान में लेना होता है। अभी आपको स्क्रीन के ऊपर एक रूल लेवल का चार्ट दिखाई दे रहा होगा कोई पर्टिकुलर डैम के लिए। तो कोई भी इस डैम के अंदर जो वैल्यूज जो लिखी हुई है वो लिखी हुई है फर्स्ट जुलाई से फर्स्ट अक्टूबर तक। It mean generally अपने इंडिया के अंदर हम पहली जुलाई, फर्स्ट जुलाई से फर्स्ट अक्टूबर के बीच को, बीच के समय को मानसून पीरियड कहते हैं। तो इसी मानसून पीरियड में हर एक डेट के लिए अलग-अलग लेवल डिफाइन किया हुआ है जिसे हम रूल लेवल कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल मैं आपको कहूँ कि 15 जुलाई के दिन रूल लेवल कितना है इस डैम का, तो कितना हो गया 15 जुलाई के दिन 105.19, 15 अगस्त के दिन कितना है तो 108.88, 15 सितंबर के दिन कितना है तो कितना हो गया 112.88। इसी तरह से फर्स्ट अक्टूबर के दिन कितना है तो 115.25। अब फर्स्ट अक्टूबर जो है वो एंड पीरियड है इस मानसून सीजन का। इस it means first October को हम डैम को फुल कैपेसिटी तक फिल कर सकते हैं। तो full capacity means F R L. It means जो प-, फर्स्ट अक्टूबर के दिन जो कैपेसिटी, जो रूल लेवल होगा वो एफ आर एल के बराबर होगा। अब नेक्स्ट रूल लेवल का रोल क्या है, तो रूल लेवल की मदद से आप ध्यान रखिए कि रूल लेवल जो है वो हर एक अलग-अलग डेट पे कितना वाटर हम मैक्सिमम डैम के अंदर रख सकते हैं उसकी इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करता है। ठीक है, तो पर्टिकुलर डेट पे हमारे पास कितना स्पेस, फ्लड स्पेस अवेलेबल है फ्लड वाटर को एक्यूमुलेट या अकोमोडेट करने के लिए, उसकी इंफॉर्मेशन भी हमारे पास अवेलेबल होगी। फॉर एग्जांपल मैं आपको कहूँ कि आज 15 अगस्त है और हमारे डैम के अंदर जो रूल लेवल है वो एक सौ one zero eight point eighty eight है। It means मैं मैक्सिमम जो वाटर स्टोर कर सकता हूँ वो इस लेवल तक कर सकता हूँ। अब 108.88 से लेकर 115.25, it means F R L level तक का स्पेस, फ्लड स्पेस अभी मेरे पास अवेलेबल है, जिसके अंदर अगर फ्यूचर में कोई फ्लड आता है तो उसके पानी को मैं अकोमोडेट कर सकता हूँ। तो इस तरह से रूल लेवल जो है वो फ्लड स्पेस जो अवेलेबल हमारे पास है उसके बारे में भी इंफॉर्मेशन देता है। इसके अलावा रूल लेवल की वजह, वजह से हम फ्लड वाटर को एक रेगुलेटेड मैनर में डिस्चार्ज कर सकते हैं डाउनस्ट्रीम साइड में, और इसकी वजह से पैनिक गेट ऑपरेशन जो होता है उससे बचा जा सकता है। तो ये सारे रोल है रूल लेवल के। अब रूल लेवल को डिसाइड करने के लिए हमारे पास कुछ बेसिक डेटा होने चाहिए। इन डेटा के अंदर इन चीज़ों का इंक्लूजन होता है, जैसे कि इनफ्लो डेटा है, it means जो रिजर्वायर है हमारे पास उस रिजर्वायर के अंदर इनफ्लो पैटर्न किस तरह का है उसके बारे में हमें, हमारे पास डेटा होना चाहिए। इसके अलावा रिजर्वायर में से जो वाटर रिक्वायरमेंट है, लाइक इरिगेशन पर्पस के लिए, वाटर सप्लाई, पावर जनरेशन, इन सारे पर्पस के लिए वाटर की रिक्वायरमेंट कितनी पड़ती है। इसके अलावा past experience of flood means के पिछले 20 या 30 सालों में मैक्सिमम कितना फ्लड, कितना डिस्चार्ज उस रिजर्वायर के अंदर आया हुआ है, हाईएस्ट, हाईएस्ट, अम, अ, जो क्वांटिटी है वो कितनी आई हुई है, उसकी इंफॉर्मेशन भी हमारे पास होनी चाहिए। इसके अलावा downstream hazard, it means like जो रिजर्वायर है उसके डाउनस्ट्रीम साइड में किस तरह की, अ, किस तरह के हैजार्ड है। फॉर एग्जांपल वहाँ पे खेत है या फिर कुछ रेसिडेंशियल एरिया है या फिर कोई पब्लिक प्रॉपर्टी आई हुई है, तो ये, ये अलग-अलग टाइप के हैजार्ड होते हैं। तो ये किस टाइप की प्रॉपर्टी या किस टाइप के, अ, अ, किस टाइप का एरिया डाउनस्ट्रीम साइड में आया हुआ है उसके बारे में भी हमें पता होना चाहिए। और इसके अलावा safe carrying capacity of downstream channel, it means जब पानी को रिलीज किया जाएगा तो वो पानी जाने का वाला है डाउनस्ट्रीम साइड में, तो वो डाउनस्ट्रीम चैनल जो है या डाउनस्ट्रीम रिवर जो है उसकी सेफ कैरिंग कैपेसिटी कितनी है उसके बारे में इंफॉर्मेशन भी हमें होनी चाहिए एक रूल लेवल को डिसाइड करने के लिए।
अब इन सारे टर्म टर्मिनोलॉजीज के बारे में हमने समझ लिया है। इसके बाद में हम जो समझेंगे वो है गेट ऑपरेशन। गेट ऑपरेशन करना, अगर जब हम कोई डैम के अंदर गेट ऑपरेशन की बात करते हैं तो गेट ऑपरेशन करने से पहले दो चीज़ों के बारे में हमें पता होना चाहिए। वो फर्स्ट है वो inflow and second is outflow. Inflow के अंदर हमें इनफ्लो रेट को एस्टिमेट करना होता है और आउटफ्लो के अंदर हम आउटफ्लो रेट को डिसाइड करना होता है। ठीक है, अभी आपको स्क्रीन के ऊपर एक चार्ट दिखाई दे रहा होगा और उसके साइड में कुछ कैलकुलेशन है। तो सिंपली हम एक एग्जांपल ले लेते हैं कि मान लीजिए आपका एक डैम है जिसके अंदर अभी वाटर लेवल 104 मीटर पे है और वो बढ़ के 105 मीटर तक पहुँच जाता है। अभी इससे पहले मैंने आपको एक चार्ट बताया था जिसके अंदर कैपेसिटी एलिवेशन टेबल था, जिसके अंदर 104 और 105 मीटर के लेवल के लिए अलग-अलग लेवल पे आपका वाटर स्टोरेज कैपेसिटी लिखा हुआ था। वही वाले एग्जाम्पल को हम यहाँ पे कंटिन्यू करते हैं। तो मान लीजिए कि 104 के लेवल पे आपका स्टोरेज कैपेसिटी जो है वो 240.34 एमसीएम है, 105 मीटर जो लेवल है वहाँ पे आपका water level, water storage capacity 259.83 MCM है। तो अगर वाटर लेवल 104 से 105 के बीच में राइज हो रहा है, it means आपके डैम के अंदर टोटल कितना पानी आया है, तो वो हो जाएगा, इन दोनों वैल्यू को आपको माइनस करना है। किन दो वैल्यू को, 259 और 240 वाली वैल्यू को दोनों को माइनस करना है, तो इससे आपको वैल्यू मिल जाएगी 19.49 MCM। It means आपका, आपके कंटूर 104 और 105 के बीच में रिजर्वायर के अंदर टोटल 19.49 एमसीएम पानी इकट्ठा हो सकता है। ठीक है, अब हम अब हमको इस वैल्यू के ऊपर से फाइंड करना है कि टोटल इनफ्लो रेट क्या है, इनफ्लो डिस्चार्ज क्या है। ठीक है, तो आपके पास वॉल्यूम की वैल्यू तो ऑलरेडी आ गई है 19.49, तो वॉल्यूम आपका कितना हो गया nineteen four, nineteen point four nine million metre cube या फिर एमसीएम। मान लेते हैं कि जो आपका वाटर लेवल 104 से 105 मीटर जो गया है वो एक घंटे के अंदर बढ़ा है, वन आवर के अंदर बढ़ा है। It means आपका टोटल टाइम ड्यूरेशन कितना हो जाएगा, 3600 सेकेंड। ठीक है, तो इनफ्लो रेट डिटरमाइन करने के लिए फॉर्मूला क्या होगा, वॉल्यूम डिवाइड बाय टाइम या फिर वॉल्यूम डिवाइड बाय ड्यूरेशन। तो कितना हो जाएगा 19.49 point four nine into ten raise to six divide by three six double zero. तो आपके पास जो वैल्यू आ जाएगी वो हो जाएगी five four one three point eighty eight cumecs. Cumecs जो है उसका मतलब होता है मीटर क्यूब पर सेकेंड। अगर एक घंटे में आपका वाटर लेवल एक मीटर से राइज होता है तो आपके डैम के अंदर जो इनफ्लो रेट होगा वो कितना होगा, five four one three point eighty eight cumecs. तो एक मीटर के अंदर 100 सेंटीमीटर, तो 100 सेंटीमीटर वाटर राइज अगर आपका एक घंटे में हो रहा है तो आपका इनफ्लो रेट जो आ रहा है वो five four one three point eighty eight cumecs आ रहा है। तो अभी मान लीजिए कि अगर मैं कहूँ कि 100 सेंटीमीटर की जगह एक घंटे में एक सेंटीमीटर ही बढ़ रहा हो, यानी यूनिट इंक्रीज ही हो रहा हो, तो कितना होगा। तो सिंपली आपको क्या करना पड़ेगा, five four one three point eighty eight को डिवाइड कर दीजिए 100 से, तो आपका इनफ्लो रेट हो जाएगा fifty four point one four cumecs. That is 1910 cusec, that is feet cube per second. तो आपका इनफ्लो रेट क्या आ रहा है, 1910 क्यूसेक मीन्स 1910 फीट क्यूब पर सेकेंड। अब सपोज कीजिए कि आपके डैम के अंदर एक सेंटीमीटर वाटर लेवल ना बढ़ के 15 सेंटीमीटर वाटर लेवल बढ़ रहा है इन वन आवर, तो आपका इनफ्लो रेट कितना हो जाएगा? सिंपली आपको ये यूनिट वैल्यू को 15 से मल्टीप्लाई कर देना है। तो 1910 into fifteen, so it will give you answer as 28,650 cusecs. It means अगर 15 सेंटीमीटर पानी एक घंटे के अंदर आ रहा है तो आपका इनफ्लो रेट हो जाएगा 28650 क्यूसेक। इसी तरह से अगर आपका एक घंटे के अंदर 10 सेंटीमीटर पानी वाटर लेवल बढ़ रहा है तो आपका इनफ्लो रेट कितना हो जाएगा, सिंपली 1910 इंटू टेन, तो जो भी आंसर आपका आएगा वो बन जाएगा आपका इनफ्लो रेट फॉर 10 सेंटीमीटर। समझ में आ गया? तो इस तरह आपको इस चार्ट के अंदर वेरियस लेवल के लिए, अलग-अलग लेवल के लिए आपको अलग-अलग लेवल के लिए आपको ये, अ, सारी इनफ्लो रेट बताई हुई है। जैसे 87 से 88, अ, के लेवल के बीच में अगर आपका एक सेंटीमीटर वाटर एक घंटे में आएगा तो आपका इनफ्लो रेट 610 हो जाएगा। इसी तरह से 93 से 94 के बीच में ये, ये वैल्यू होगी, अ, अ, 104 से 105 के बीच में ये वैल्यू होगी। तो इस वैल्यू को सिंपली जो मैंने आपको ये कैलकुलेशन बताया है इस तरह से कैलकुलेट करके हम डिटरमाइन कर सकते हैं। अब इनफ्लो रेट को डिटरमाइन करने के बाद में नेक्स्ट जो चीज़ हमें डिटरमाइन करनी होती है वो होती है आउटफ्लो रेट। आउटफ्लो रेट तो यही चीज़ हमने बोली है Flood Routing में कि इनफ्लो रेट के डेटा के ऊपर से आउटफ्लो रेट डिटरमाइन करने की प्रोसेस को क्या बोला जाता है, Flood Routing बोला जाता है। तो आउटफ्लो रेट को डिटरमाइन करने के लिए हमारे पास सबसे पहले जो वैल्यू होनी चाहिए या फिर सबसे पहले जो टेबल होना चाहिए वो टेबल है spillway discharge for different gate opening. It means क्या है कि एक ऐसा टेबल जो कि बताएगा कि अगर गेट को इतने डिस्टेंस से ऊपर की ओपन किया जाता है या इतनी ओपनिंग गेट की की जाती है तो उस गेट में से पर्टिकुलर लेवल ऑफ वाटर के लिए कितना वाटर डिस्चार्ज होगा, तो उसकी वैल्यू को बताने वाले टेबल को हमें यूज़ करके आउटफ्लो रेट को डिटरमाइन करना होता है। अब आपको स्क्रीन के ऊपर ये टेबल दिखाई दे रहा है, इसमें गेट ओपनिंग इन मीटर बताया हुआ है फॉर वन गेट, मतलब एक गेट को अगर मैं ओपन करता हूँ तो आपका कितना वाटर डिस्चार्ज होगा for particular, for particular, particular water level. ठीक है, तो वाटर लेवल आपको लेफ्ट साइड में बताया, बताया हुआ है 103.1, 103.2, 103.3, इस तरह से अलग-अलग लेवल पे अलग-अलग गेट की ओपनिंग के लिए डिस्चार्ज वाटर कितना होगा इसकी वैल्यू को बताया हुआ है। अभी हम सपोज करें एग्जांपल ले लेते हैं कि आपका वाटर लेवल जो है वो 104 पे था और वो बढ़ के 104.10 हुआ। It means एक घंटे के अंदर आपका जो वाटर लेवल है वो 10 सेंटीमीटर से राइज हुआ है। तो मैंने अभी आपको इससे पहले वाले पेज पे क्या बताया कि आपका इनफ्लो रेट कितना हो जाएगा उस वाले केस में 19100, ठीक है, इतना क्यूसेक ऑफ वाटर आपका इनफ्लो रेट हो जाएगा पर्टिकुलर आवर के लिए, ठीक है। अब मान लीजिए कि आज का आपका रूल लेवल जो है वो रूल लेवल आपका है 104 मीटर। इट मीन्स आप आज के दिन में वाटर को 104 के मीटर से उ-, 104 मीटर के लेवल से ऊपर अलाउ नहीं कर सकते। तो आपको क्या करना पड़ेगा, इतना, इतना जो आपको इनफ्लो हो रहा है इस पानी को आउटफ्लो के फॉर्म में बाहर निकालना पड़ेगा। समझ में आ गया। अब आप देखिए 104.10, इट मीन्स 104.1 के लेवल पे गेट की ओपनिंग को बताया हुआ है 528, 1041। इट मीन्स अलग-अलग गेट की ओपनिंग वैल्यू के लिए अलग-अलग आउटफ्लो रेट है, ठीक है, एक पर्टिकुलर गेट के लिए। तो मान लेते हैं कि हम इस गेट को ओपन करेंगे 1 मीटर, एक गेट को 1 मीटर ओपन करेंगे, ठीक है। जब एक गेट को 1 मीटर ओपन करेंगे तो एक गेट में से जो आपका जो आउटफ्लो रेट होगा वो कितना हो जाएगा, 2493, ठीक है। तो आपका इनफ्लो रेट जो टोटल डैम के अंदर हो रहा है वो 19100 हो रहा है, जो आउटफ्लो रेट एक गेट से है वो है 2493। तो ऑब्वियसली जो इनफ्लो, अ, इनफ्लो रेट है वो आपका एक गेट से आउटफ्लो रेट से ज़्यादा है। तो आपको इतना आउटफ्लो करने के लिए, इतनी वैल्यू को अचीव करने के लिए आपको मल्टीपल गेट्स को ओपन करना पड़ेगा। तो वो गेट्स का नंबर हम किस तरह से डिवाइड करेंगे, इन दोनों वैल्यू को डिवाइड कर दीजिए। तो इन दोनों वैल्यू को जब आप डिवाइड करते हैं तो आपके पास वैल्यू आ जाएगी अप्रॉक्सीमेट 2.66। इट मीन्स आपको, आपको 7 या 8 गेट, मतलब 7.66 गेट तो ओपन कर नहीं सकते, या तो 7 हो सकता है या 8 हो सकता है। तो आप क्या करेंगे, सिंपली आप टोटल 7 गेट ओपन कीजिए। तो 7 गेट अगर आप ओपन करेंगे तो टोटल आउटफ्लो आपका कितना हो जाएगा, 2493 इंटू सेवन, 2493 इंटू सेवन। तो आपकी जो वैल्यू, जो अप्रॉक्सीमेट वैल्यू आएगी वो वैल्यू आएगी 17451। मतलब टोटल 7 गेट ओपन करने पर 1 मीटर से आपके टोटल जो आउटफ्लो होगा डैम से वो हो जाएगा 17451। मतलब आपका 19,000 क्यूसेक इनफ्लो है और सत्रह हज़ार, साढ़े सत्रह हज़ार क्यूसेक आउटफ्लो है। इस तरह से आपने गेट को, डैम के 7 गेट को 1 मीटर से ओपन करके डैम के आउटफ्लो को मैनेज किया हुआ है, ठीक है। तो इसी तरह से हम गेट के ऑपरेशन को करते हैं डैम के अंदर, और डैम के अंदर ऑपरेशन को करने के बाद में डैम से वाटर को आउटफ्लो किया जाता है। आई होप आपको इस एग्जाम्पल के थ्रू डैम के अंदर रूल लेवल को कैसे मेंटेन करना है, उसके लिए इनफ्लो और आउटफ्लो को कैसे कैलकुलेट किया है वो समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट स्लाइड में आप एक वीडियो देखेंगे।
इस वीडियो के अंदर आप देख सकते हैं कि एक मानसून सीजन के दरमियान जब वाटर लेवल डैम के अंदर रूल लेवल से ऊपर चला गया है तो रूल लेवल को मेंटेन करने के लिए डैम के गेट्स को सीजन में फर्स्ट टाइम ओपन किया जा रहा है और ओपन करने के साथ में ही वाटर लेवल किस तरह से गेट के थ्रू स्पिलवे के ऊपर फ्लो हो रहा है। इस पर्टिकुलर डैम में जो स्पिलवे है वो ऑगी टाइप का स्पिलवे है और एनर्जी डिसिपेटर जो है वो स्टीलिंग बेसिन टाइप का स्टीलिंग बेसिन टाइप का डिसिपेटर है। ठीक है, तो इस वीडियो के थ्रू आप देख सकते हैं कि फर्स्ट टाइम जब सीजन में गेट को ओपन किया गया है तो पानी किस तरह से स्पिलवे के ऊपर फ्लो हो रहा है। एक और वीडियो आप देख सकते हैं नेक्स्ट स्लाइड में, जिस वीडियो के अंदर आप देख सकते हैं कि पानी जो है वो किस तरह से एक डैम के स्पिलवे से फ्लो कर रहा है। इस डैम के अंदर जो स्पिल स्पिलवे है वो ऑगी ऑगी टाइप का स्पिलवे है और एनर्जी डिसिपेटर जो है वो स्की जंप बकेट टाइप का एनर्जी डिसिपेटर है। एनर्जी डिसिपेटर के बारे में आप जानते ही है कि जो एनर्जी डिसिपेट करने के लिए जो मैकेनिज्म यूज होता है उसे एनर्जी डिसिपेटर कहते हैं। आई होप आपको इस वीडियो के अंदर रूल लेवल और गेट ऑपरेशंस का प्रोसीजर समझ में आ गया होगा। इस वीडियो के अंदर अगर आपको कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में अपना क्वेश्चन पूछ सकते हैं। इसी तरह के और वीडियो देखने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। मैं आशा करता हूं कि अगले वीडियो में कुछ नए टॉपिक के साथ हम फिर से मिलेंगे। तब तक जय हिंद, जय भारत।